फ्रेंड सबसे पहले आप ये ऐड देख लीजिए, क्योंकि इस ऐड में दिखाया जा रहा है अगर आपकी कार है, बाइक है, उसका जो भी प्लास्टिक का मटेरियल है, इसको लगाते ही बिल्कुल पहले जैसा चमकने लगता है, मतलब पहले से ज्यादा चमक आ जाती है। ऐसे ऐड आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफी देखने को मिल जाएंगे। मेरे सामने भी ये ऐड आया तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी सच्चाई आपके सामने दिखाई जाए। तो फिर क्या था फ्रेंड, मैंने इसको ऑर्डर कर दिया, बस आता ही होगा। देखिए अभी हेलीकॉप्टर गुजरेगा, अभी देखिए आ गया फ्रेंड। ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए कोई ज्यादा बड़ा प्रोडक्ट नहीं है, छोटा सा प्रोडक्ट है। चलिए इसको आपके सामने ही अनबॉक्स कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ कुछ निकला और ये आ गया भाई। ये तो बिल है, ये तो बाद में दिखाऊंगा मैं। ये है Atraso का Shine revival, ये रबड़ प्लास्टिक के लिए है, उस पर आप यूज कर सकते हैं। 200 ml का है। और यहाँ पर देखिए इसको कैसे कैसे यूज करना है। लगाने से पहले आपको शेक करना है, मतलब हिला लेना है। और जो भी आपका व्हीकल है उसको शैम्पू से धो लेना है, 10-20 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि वो सूख जाए। कि आप इसको माइक्रोफाइबर क्लोथ से अप्लाई कर सकते हैं भाई। फ्रेंड इसमें जो है मुझे एक चीज नहीं मिला है, जो कि स्पंज जिसे बोलते हैं, जो अप्लाई करने के लिए होता है, स्पंज इन्होंने मुझे नहीं दिया है, जो कि बहुत ही बेकार चीज मैं इसको कहूंगा। तो हमको जो है कपड़े से ही इसको अप्लाई करना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए अलाउ करने के बाद इसको जो है 20-30 मिनट के लिए छोड़ देना है लगभग। यहाँ देखिए फ्रेंड इसकी एमआरपी 699 है भाई, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये मुझे काफी सस्ता पड़ा है। तो प्राइस जो है वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा। सो फ्रेंड अब बारी है इसकी सच्चाई जानने की। हम पहले इसको यूज करेंगे, लगाएंगे, अगर ये शाइन देता है तो कितने टाइम तक देता है, मतलब कितनी देर में रिमूव हो जाता है, आसानी से रिमूव होगा या नहीं, वाटर से सब चीज से ट्राई करेंगे। तो चलिए फ्रेंड सच्चाई देख लेते हैं पहले। सबसे पहले हम ट्राई करेंगे इस कार के पैनल पे। तो आधे पैनल पे हमने लगा लेना टेप ताकि रिजल्ट आपके सामने रहे। और ये हमने लिया है कॉटन का कपड़ा। ये पॉलिश सबसे पहले तो भैया शेक कर लेना है इसको, बिना शेक किए तो लगाना नहीं है, इसमें लिखा हुआ है। और यहाँ देखिए होता क्या है भाई इसमें, ये देखिए कुछ लिक्विड टाइप का है। और यहाँ देखिए कुछ ब्लैक कलर का लिक्विड आपको मिल जाएगा, बस इसी को जो है अप्लाई करना है। भाई ये मैं आधे पैनल पे टेप लगा रहा हूँ और ये इसलिए लगाऊंगा ताकि आपको जो है पता लग सके। और अब स्टार्ट करते हैं। इधर इधर लगाना हमने, इधर नहीं लगाना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें ले लेना है, थोड़ा ज़्यादा करके ही लगाऊंगा ताकि कहीं ये भी ना रहे कि हाँ हमने लगाया नहीं। ठीक है, बाकी रिजल्ट आपके सामने होगा जो कुछ होगा।
यहाँ देखिए फ्रेंड, हमने इधर इधर जो है इसको अप्लाई किया है, इधर नहीं किया है। तो चलिए अब आपको इसका रिजल्ट दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इसने काम किया है। तो यहाँ देखेंगे तो धूप कुछ ज़्यादा तेज़ है। यहाँ देखिए फ्रेंड, इसने कितना वर्क किया है ये आपके सामने है। हमने यहाँ तक लगाया, अगर आपको एक लेयर दिखती होगी यहाँ पर चढ़ी हुई इसमें, तो यहाँ तक हमने इसको अप्लाई किया और कितनी इसके कलर में चेंजिंग आई है और कितना ये शाइन कर रहा है, ये सब आपके सामने है। फिलहाल अभी हम जो है टायर पे भी करेंगे। ये देखिए कुछ यहाँ से एक लेयर गई है, यहाँ से यहाँ तक। यहाँ देखिए फ्रेंड, इसको हमने धो भी लिया है और इसमें जो है वैसे ही चमक गायब हो गई इस टायर की। तो चलिए इस टायर को भी देख लेते हैं। बहुत दावे किए जाते हैं भाई कि टायर बिल्कुल चमक जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, लेकिन फ्रेंड ये देखिए, ये देखिए, यहीं तक मैं ट्राई करूंगा और चमक जो है टायर में आई है। इसको लगाने के बाद थोड़ा सा दूर से मैं दिखाऊं, शायद दिखता हो आपको, तो थोड़ी चमक तो आई है भाई। इस मिरर पे ट्राई करके देखते हैं, आपको देख रहा होगा ब्लैक चीज़ों को बिल्कुल एकदम नया करने में ये तो भाई इसका तो काम ही है। और यहाँ देखिए भाई, इसने बिल्कुल ही बढ़िया काम कर दिया है। ये देखिए कितने कितना गंदा हो रखा है और इसको मैंने धोया भी है और ये छूट नहीं रहा है। अब देखेंगे कि ये शाइन इसमें वापस करता है या नहीं, पहले जैसी शाइन आती है या नहीं। चलिए अप्लाई इसको कर देते हैं हम, अभी पता चल जाएगा भाई। यहाँ देखिए इसको हमने जो है अप्लाई कर दिया है। अब देखते हैं भाई, ये देखिए रिजल्ट आपके सामने है, शाइन आई या नहीं। मतलब कुछ हद तक इसने जो है शाइन इसकी वापस कर दी है। सो फ्रेंड, इन्होंने बोला है कि इसको लगाने के बाद लगभग 20-30 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि ये अपनी जगह जो है अच्छे से सेट हो जाए, फिर उसके बाद ये आसानी से छुटने वाला नहीं है। तो चलिए दोस्तों हम थोड़ी देर का वेट कर लेते हैं। यहाँ देखिए हमने इसके ऊपर ट्राई किया था और इसकी शाइन आप देख सकते हैं भाई, इस टाइम ये बहुत ज़्यादा चमक रहा है। चलिए इसको भी वॉश करके देखते हैं हम, ये निकलता है या नहीं, या फिर। और यहाँ देखिए पानी अगर मैं डाल रहा हूँ तो पानी इस पर रुक नहीं रहा है। देखिए गाइस एकदम जो है क्लियर हो गया है, मतलब इसने काम किया है। सो फ्रेंड देखा आपने इस प्रोडक्ट ने कैसा काम किया है। ऐसा कि हमको देखने को मिल रहा था एड में कि ये बिल्कुल ब्लैक कर दे रहा है, ठीक है, जेड ब्लैक एकदम हो रहा था और पहले जैसी शाइन इसमें एड में वापस दिखाई जा रही थी, लेकिन फ्रेंड रियल में ऐसा कुछ नहीं है। और मतलब करता है, इतना ज्यादा अच्छे तरीके से काम नहीं करता है, शाइन करता है वापस, मैं ये नहीं कहूंगा कि शाइन वापस नहीं करता है, शाइन आती है, लेकिन जिस तरीके से एड में दिखा रहे थे उस तरीके से शाइन नहीं आती है। और दोस्तों बात कर लेते हैं अब इसकी प्राइस की, और प्राइस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा थ्री जीरो फोर, तीन सौ चार रुपए का ये मुझे पड़ा है। अगर आपको ये परचेस करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको इजीली परचेस कर सकते हैं। और फ्रेंड वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। Thank you.